हेलो एवरीवन, मुझे उम्मीद है कि आपको Small friend addition concept समझ आ गया होगा। यहाँ पर हम small friend addition, addition concept second house और थर्ड हाउस यानी 10s place और 100 place में कैसे करते हैं सीखेंगे। थोड़ा सा हम रिवीजन कर लेते हैं। देखिए, हम रिवीजन इसलिए करते हैं क्योंकि इससे बच्चों को कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है और बच्चों को कॉन्सेप्ट याद भी हो जाता है, क्योंकि हर कॉन्सेप्ट की 2 से 3 क्लासेस होती होती हैं, तो इससे बच्चों को कॉन्सेप्ट ईजिली याद हो जाता है। जैसे मैंने आपको, अ, लास्ट वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि जो Small friend है वो 1 टू 4 होते हैं। 1 का Small friend 4 होता है, 2 का 3 होता है, 3 का 2, 4 का 1। अब Small friend वो होते हैं जिन डिजिट्स को ऐड करने पर 5 आता है। जैसे हम 1 में 4 ऐड करने, करने पर हमें 5 मिलेगा, 2 में 3 ऐड करने पर 5 होएगा, 3 में 2 ऐड करने पर भी हमें 5 मिलेगा, 4 में 1 ऐड करने में भी हमें 5 मिलेगा। कभी भी 2 का फ्रेंड 2, 2 का फ्रेंड 4, 2 का फ्रेंड 1 नहीं होगा, या 3 का फ्रेंड 4, 3 का फ्रेंड 2, 3 का फ्रेंड 1 नहीं होगा, क्योंकि इनको ऐड करने पर हमारे पास 5 नहीं आता। अब मैंने आपको Small friend याद करने का एक तरीका भी बताया था। मैंने एक हैंड का एग्जाम्पल लिया था, तो मैंने कहा था जैसे हैंड में 5 फिंगर्स होते हैं, क्योंकि, अ, हमें जो है Small friend में जो वो डिजिट लेना है जिसको ऐड करने पर 5 आए। तो जैसे हम 1 ऐड करना है तो 1 का फ्रेंड क्या है, हम क्या करेंगे देखने के लिए, हम क्या करेंगे, जैसे मैंने थंब को फोल्ड कर दिया, 1 थंब को फोल्ड कर दिया, तो हमारे पास कितनी फिंगर्स रहेगी, 1 2 3 4। तो Small friend of 1 is 4। अब जैसे हमने 2 का देखना है तो हम 2 फिंगर फोल्ड कर देंगे। जैसे मैंने इंडेक्स फिंगर और थंब को फोल्ड कर दिया, तुम्हारे पास कितनी फिंगर्स रहेगी, 3, 1 2 3। तो Small friend of 2 is 3। अब जैसे हमने, अ, 3 का फ्रेंड देखना है तो मैं ऐसे करती हूँ, थंब, इंडेक्स फिंगर और मिडल फिंगर को फोल्ड कर देती हूँ, तो हमारे पास कितनी फिंगर्स रहेगी, 2, 1 2। तो Small friend of 3 is 2। अब मुझे 4 का देखना है तो मैं ऐसे करती हूँ, ये 4 फिंगर मैंने फोल्ड कर दी, अब हमारे पास एक थंब रह गया, तो Small friend of 4 is 1। Small friend जैसे हम फर्स्ट हाउस में कैसे करते थे, 1 डिजिट के लिए, single digit के लिए हमारे पास abacus में 4 है, इसमें हमने अगेन 4 ऐड करना है, तो हम डायरेक्ट नहीं कर सकते, ये तो हमने 4 डायरेक्ट ऐड कर दिया, अब हम डायरेक्ट नहीं ऐड कर सकते, तो Small friend of 4 is 1। तो हम क्या करते थे, फ्रेंड को लेस करते थे, ऐड 5 करते थे, ठीक है। अब इसमें एक बात और ध्यान देनी है, कि जब भी हमने small friend यूज़ करने हैं तो फाइव डिवाइडर को टच नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब भी हम ऐड करते हैं तो हम क्या करते हैं, फ्रेंड को लेस करते हैं और फाइव को ऐड करते हैं। जैसे हमारे पास थ्री है, यहाँ पर हमने टू ऐड करना है, तो small friend of two is three, तो हम क्या करेंगे, फ्रेंड को लेस कर दिया, ऐड फाइव कर दिया। अब हम देखते हैं कि हम जो ये small friend है इसको टेंस प्लेस पे कैसे करते हैं। अब टेंस प्लेस में मैंने आपको बताया था लेफ़्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर और मिडल फिंगर को यूज़ करेंगे। तो हमारे पास नीचे वाली बीड्स के लिए हम क्या करते हैं, इंडेक्स फिंगर को यूज़ करते हैं। जैसे मैंने किया ऐड फोर्टी, अब यहाँ पर मुझे ऐड टेन करना है, तो टेन मीन्स वन। हम इसको ऐसे बोलेंगे टेन का फ्रेंड क्या, हम बोलेंगे वन का फ्रेंड क्या है, वन का फ्रेंड क्या है फोर, तो हम फोर को लेस करेंगे और ये मिडिल फिंगर से हम फाइव को ऐड करेंगे, तो हमारा आंसर क्या आ गया फिफ्टी। इसी तरह हमारे पास फोर है, यहाँ पर हमने टेन ऐड करना है, टेन मीन्स वन, वन का फ्रेंड क्या होता है फोर, तो हम क्या करेंगे फोर फ्रेंड को लेस कर देंगे, ऐड फाइव करेंगे, ठीक है। इसी तरह हमारे पास अब abacus में हम थर्टी कर देते हैं, ये हमने डायरेक्ट ऐड कर दिया। अब हम अगेन थर्टी ऐड करेंगे, तो यहाँ पर थर्टी मतलब हम डायरेक्ट नहीं ऐड कर सकते, थर्टी मीन्स थ्री, थ्री का फ्रेंड क्या होता है two, less two add five, answer हमारे पास क्या आ गया सिक्सटी, ठीक है। इस तरह हम सेकंड हाउस में लेफ़्ट हैंड की सीजर फिंगर से फ्रेंड का यूज़ करते हैं। अब हम देखते हैं कि hundred place में कैसे करेंगे। जैसे hundred place में यहाँ पर आ गया, हमने हंड्रेड कर दिया, हंड्रेड कर दिया यहाँ पर। अब मुझे यहाँ पर फोर हंड्रेड ऐड करना है, तो मैं क्या करूँगी, मैं फोर हंड्रेड का फ्रेंड नहीं देखूँगी, मैं देखूँगी फोर का फ्रेंड क्या है। फोर का फ्रेंड क्या है वन, तो लेस वन एट फाइव, हमारे पास आंसर क्या आ गया फाइव हंड्रेड। इसी तरह हमारे पास abacus में forty four hundred sorry four hundred है, इसमें हमने हंड्रेड ऐड करना है, तो हंड्रेड का फ्रेंड हंड्रेड नहीं देखेंगे, हम वन का फ्रेंड देखें। वन का फ्रेंड क्या फोर, लेस फोर ऐड फाइव, हमारे पास आंसर क्या आ गया फाइव हंड्रेड। अब हमारे पास abacus में थ्री हंड्रेड है, अब मुझे यहाँ पर टू हंड्रेड ऐड करना है, तो टू हंड्रेड मीन्स टू, टू का फ्रेंड क्या है थ्री, लेस थ्री ऐड फाइव, हमारे पास आंसर आ गया फाइव हंड्रेड। अब आपको ये तो पता चल गया कि हम फ्रेंड को कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि हम कैसे, जैसे हमारे पास एक सम करके देख लेते हैं, दो तीन सम कर लेते हैं। जैसे हमारे पास थर्टी थ्री है, अब मुझे यहाँ पर ऐड करना है ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अब यहाँ पर ट्वेंटी भी डायरेक्ट नहीं हो सकता, टू भी डायरेक्ट नहीं ऐड नहीं हो सकता, थ्री भी डायरेक्ट नहीं ऐड हो सकता। तो टू का फ्रेंड क्या है थ्री, लेस थ्री ऐड फाइव, और थ्री का फ्रेंड क्या है two, less two add add five, ठीक है। हमारे पास आंसर क्या आ गया फिफ्टी सिक्स।
अब एक और सम ले लेते हैं हम थ्री डिजिट का, 124 है हमारे पास। अब यहाँ पर हमने करना है 431 ऐड करना है, तो 4 का फ्रेंड क्या है 1, लेस 1 ऐड 5, 3 का फ्रेंड क्या है 2, लेस 2 ऐड 5 और 1 का फ्रेंड क्या है 4, लेस 4 ऐड 5। हमारे पास आंसर आ गया 555। मुझे उम्मीद है कि आपको यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि टेंस प्लेस में और hundred place में हम Small friend को कैसे यूज़ करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम डायरेक्ट और Small friend addition के कॉन्सेप्ट के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, करेंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी होगी। अगर आपको यूज़फुल लगी है या आपके कोई सजेशन है तो प्लीज़ हमें कमेंट ज़रूर करिए। Bye for now, thanks for watching.